बगवान श्री सत्यसाई बाबा ने सम 1984 के अगस्त और सितंबर महिनों के दोरान शीमत भगवद गीता पर 34 महतपूर्ण प्रोचन प्रदान किये। ये प्रवचन गीता के सार को विवित सरल उदाहरणों के माध्यम से निरुपित करते हैं, जो प्रतेक साधक के लिए अत्तन्त उप्योगी है। अब आप भगवान बाबा द्वारा दिनांक 23 अगस्त 1984 को दिया गया प्रवचन सुनेंगे। भूमिका अपने इस प्रभाव पूर्ण प्रवचन में भगवान बाबा, कर्म, काल और बुद्धी इन तीनों के महत्व और विश्ष्टता पर प्रकाश डालते हैं। अरजुन को श्रीकृष्ण द्वारा दिये गए उपदेश के माध्यम से स्वामी सबको सतत कर्मठ बने रहने का संदेश देते हैं। स्वामी कहते हैं कि व्यक्ति को स्थित्प्रग्य होकर अपने कर्म करने चाहिए जहां किसी भी प्रकार के फल की अपेक्षा नहीं रहती है। स्वामी स्पष्ट करते हैं कि इस्थित प्रग्य वही है जो शाश्वत और नश्वर के अंतर को हृद्यस्थ कर चुका हो। इसके लिए बाबा यूनान के राजा सिकंदर से संबंधित एक उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। भगवान बाबा का स्पष्ट दिशा निर्देश है कि हमें बुद्धि को अपना पत्प्रदर्शक बनाना चाहिए जिससे कि हम गंतव्य तक सरलता से पहुंच सकें। स्वामी कहते हैं कि प्रतेइक व्यक्ति को स्वयम में नहित आत्म तत्व का अनुभव प्राप्त करना चाहिए। शब्द स्थित प्रग्य को अत्यंत सरल भाषा में परिभाशित करते हुए सबको स्थित प्रग्य बनने का उपदेश इस प्रवचन में दिया गया है जिसके लिए अर्जुन को माध्धम बनाया गया है। योगस्तह कुरु कर्म माणि आत्मस्ति अन्दू निलकड कलेगी कर्मन आचरींचु अर्जुन स्वस्तुरोप स्मुति कलेगी यवटु कर्मन आचरींचुनू अट्टी कर्मलू अमोह मैने टूंटी वी अट्टी कर्मलू बंधरहित मैने टूंटी वी इट्टी कर्मलन आचरिंच टकू इंद्रे निग्रहमू अच्च वसरमू इट्टी निग्रहमू लनू अनुखोविंची आनन्द इंचिने टूंटी वाडे स्थित हे अर्जुन आत्मा की इस्थिति में निश्चल होकर कर्मों का आचरण करो जो स्वस्वरूप की स्प्रिहा के साथ जिन कर्मों का आचरण करता है वे अत्यन्त उत्कृष्ट कर्म होते हैं वे बंधन रहित कर्म होते हैं ऐसे कर्म करने के लिए इंद्रिय नियंत्रण अत्यन्त आवश्चक है ऐसे नियंत्रण का अनुभव कर आनंद प्राप्त करने वाला ही स्थित प्रग्य है सीथवस्ट्न मुलनुँं सुखतु कमुलनुँ मानाप्रि मानमुलनु लाभनस्टमुलनु समत्त मुंगा भाविंची तमयोक्क स्वसुरूपानु सम्धानमुलो तानुक निमग्रूड कावट में सितक्योगनियोक्क सोभावं समत्Too योग उच्चती, इट्टी समत्फ topics भाविंचितमे स्थितप्रग्रियोक्त सभावं मुट्ट मुलट्ड इंदरीमुल योक्क hat गुनमुल मुलनु शभावमुलनु गुर्तिचिन Państwo इट्टि स्थित प्रग्य तत्तों मुनकू सरिय इनक्वंटी सुलभ मार्गम येर पड़तुंदी देहात्म भावम उंडिनन्त वरक कुड़ानू मानवनकू इट्टि स्थिती दुल्लभमू ठंड और गर्मी सुख दुख मान सम्मान लाभ और हानि को समान मानते हुए स्वस्व रूप के साथ जुड़ना ही स्थित प्रग्य के लक्षण है समत्वम योग मुच्चते समत्व की यह भावना ही स्थित प्रग्य का स्वभाव है सबसे पहले इंद्रियों के गुण एवं स्वभाव से अवगत होने पर स्थित प्रग्य होने का सही मार्ग सुगम होगा देहात्म भावना के रहने तक मानव के लिए ऐसी इस्थिती दुरलभ है नीवु देहि कानी देहमु कादु नीवु धरिंचुनट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् भोगमुल अन्ये कुड़नु अस्यांतिने चेकुरुस्ताई चेंचलमुतो कूड़ने ट्वुन्टिय कपलेटमुलु चेंचलेंगाने उंटाई कनुका नीवु स्थिरचित्तुडवै आत्मा सुरुतियंदु नीवु कर्मा नाचिरिंचिटकु पूनुको मन्नाडु श्रीकृष्ण ने कहा तुम देही हो नकी देह तुम धारण करने वाले हो नकी धारण किये जाने वाला वस्त्र तुम निवास करने वाले हो घर नहीं तुम छेतरग्य हो परंतु स्वयम को छेत्र मान रहे हो समस्त नश्वर भोग पदार्थ नश्वर तत्व को ही प्राप्त करते हैं सभी अनित्य भोग अशान्ति ही प्रदान करते हैं चंचलता से युक्त सभी फल चंचल ही होते हैं अतह स्थिर चित्त वाले होते हुए आत्मा की स्प्रिहा के साथ अपने कर्म करने के लिए सन्नध हो हमें होने वाले सुख और दुख अथवा जनम मरण से बिल्कुल विचलित नहीं होना चाहिए चिन्तित नहीं होना चाहिए जनम और मरण देह के होते हैं तुम्हारे नहीं तुम देह नहीं हो जनन मरण से परा है वह शाश्वत आदि, मध्य और अंतर रहित है अनादि नहीं जनमता ना मरता नहीं मारा जाता सरवत्र व्यापित वह आत्मा तुम ही हो श्री कृष्ण ने कहा आत्मा ही ब्रह्मा है और ब्रह्मा ही आत्मा है अगनी के गरम होने की बात सुनते ही क्या कोई शोप करता है बरफ के ठंडे होने की बात सुनकर क्या कोई दुखी होता है कारण यह कि अगनी के लिए दाहने की शक्ति सहज है ठंडक बरफ के लिए सहज है इसी प्रकार उत्पन्न प्रत्तेक वस्तु का विनष्ट होना सहज है आई हुई प्रत्तेक वस्तु के लिए जाना सहज है जन्मने में जितनी स्वतंद्रता है मरने में भी उतनी ही स्वतंद्रता है आने में जैसी भावना है जाने में भी वैसी ही भावना है ऐसे सहज सुख और दुख तथा जन्म और मरन के लिए तुम्हारा चिंतित होना सही नहीं है इत्ति समत्तमुनु गुद्धिन्च टकु वस्तू यक्का दोशवनु उट्टमोट गुद्धिन्चा लिए जगत्तु नंदु कला समस्त नस्वर पदार्थमुल कुड़नु इदो वकनाटकी इवी मार्पु चेंदु नवे इसी समता से अवगत होने के लिए सबसे पहले वस्तु में नहीत दोश से अवगत होना चाहिए जगत में विद्यमान समस्त नस्वर पदार्थ किसी ना किसी दिन परिवर्थित होने वाले ही हैं श्री कृष्ण ने कहा सरवत्र विद्यमान पंच भूत मुझ में हैं तुम में भी हैं इसी जगत में ही नहीं चाहे किसी अन्य जगत में ढूनने पर भी पंच भूतों से भिन अन्य कोई दूसरी वस्तु दिखाई नहीं पड़ेगी सामने की वस्तु में जो पंच भूत हैं वे ही पंच भूत तुम में भी हैं तुम में जो पंच भूत हैं फिर से उनकी ही अपेक्षा करना बहुत बड़ा अज्ञान है अपने पास जो वस्तु नहीं है उसकी अपेक्षा करना ही लोक में सहज है परन्तु अपने में जो वस्तु निहित है उसी की मांग करना असहज है तुम्हारे पास जो वस्तु नहीं है तुम्हें उसकी मांग करनी चाहिए ऐसे पंच भूतों से परे एक मात्र सद्वस्त है जो इश्वर ही है तुम उसी की अपेक्षा करते हुए उसी को अपने लक्ष में रखते हुए अपने कर्तव और कर्म करो ज्यान से युक्त कर्म ही श्रेष्ठ हैं। ज्यान का अर्थ एकता का दर्शन है अतह आत्मा को लक्ष बना कर किये जाने वाले कर्म ही अत्यंत श्रेष्ठ हैं। अतह ऐसे कर्मों का आचरण कर उन्हें भगवत प्रीती के लिए किये जाने वाले कर्म मानते हुए अपने कर्तव्य का पालन करो आशी इस्थित प्रग्या इस्थित के लिए भारत देश में अनादी काल से अनेक रिशीयों ने बहुत श्रम मानते हुए एक बार यूनान का राजा सिकंदर सिंधुनदी के तट पर आया भारत पर विजय पाने और उसे लूटने के लिए वह सेना को साथ लेकर आया उन दिनों रास्ते राजमार्ग न होकर पगडंडियां हुआ करती थी उसने अपनी सेना के साथ एक पगडंडी के रास्ते में प्रवेश किया उस पगडंडी पर एक पेड़ के नीचे एक योगी पैर पसार कर ध्यान मगन था वह पूर्ण इस्थित प्रग्य था राजा से पहले एक सिपाही ने जाकर उस योगी को जगाने का प्रेत्न किया परन्त उस योगी ने उस सिपाही की जरा भी परवाह नहीं की सिपाही उसे अनेख प्रकार से धमकाने लगा कि यूनान का समराट आ रहा है जो बहुत महान और बल्वान है जो राज्य को लुटने आ रहा है सिपाही योगी से बातें कर ही रहा था कि राजा उसके निकट आ पहुचा सिकंदर के निकट आ पहुचने पर भी योगी के न उठने और आदर न करने के कारण सिपाही को बड़ा क्रोध हाया और उसने तलवार खीच कर योगी से उसका सर कलम कर देने की बात कही ये बातें सुनते ही योगी जोर से हंसते हुए उ आनन्द किरनमनु चिंदुलु दक्कुतु उन्नाई। इतना युक्का मोकतेज़सु चूची चक्रवत्ती समेपिंचा। उस योगी के चहरे पर किसी प्रकार का भय नहीं था। आनन्द की किरने फूट पड़ रही थी। इसके मुख की तेजस्विता को देखकर समराट इसके निकट आया। घोडे से उतर कर कहा वत्स सर कलम करने की बात कहने वाले इस सिपाही को देखकर तुम यूँ जोर से क्यों हस रहे हो। कोई सामान्य मानव होता तो डर कर अथवा दास बन कर अथवा शरणा गद कर क्षमा के लिए प्रार्फना करता। परंतु तुम्हारे हसने का कारण क्या है। कि योगी चिपत्तु नाडु नेनु सच्छिदानंद स्वरू पूडनु नन्नु आयुदमुल एमात्त्रम कुडनु छेदिन चलेव। अग्नी काल चलेद। नीरू मुन्चलेद। काली तेल चलेद। अलांटि नन्नु यी सिपाई सिरत्चेदरं चेस्तान नाडु। यी अग्णायमु छोची नाकु नव होच्छिदिन नाडु। तब इस योगी ने कहा मैं सच्चिदानन्द स्वरूप हूँ। मुझे किसी भी प्रकार के हथियार काट नहीं सकते हैं। अग्नी दाह नहीं सकती है, पानी डुबा नहीं सकता है, हवा उडा नहीं सकती है। ऐसे मुझसे यह सिपाही सर कलम करने की बात कह रहा है। इस अज्ञान को देखकर मुझे हसी आई। ये बातें सुनकर युनान के महराजा को बड़ा अश्चर्य हुआ। मरणमुनुक बैपडेट्वन्टी वेक्तिल लोकमुलो उन्नारु कानी। मरणमनेगा केवलम लच्चमु चेयेका दीरत्तमुतो इविधित्मुटे आत्म तत्तमुलो इमिडिनेट्टि वेक्तिलु चाला आरुदु। संसार में मृत्यु की बात सुनकर भैभीत होने वाले होते हैं। परंत मृत्यु की उपेक्षा पूरी धीरता से कर आत्म तत्तों में मगन लोग बहुत विरले ही होते हैं। भारत देश में ऐसे महानुभाव हैं। इस भारत देश में ऐसे व्यक्ति हैं जो नैतिक और आध्यात्मिक तत्तों के सहारे आत्मा से संबध्ध विशयों से अवगत हुए हैं। ऐसे पवित्र भारत देश के प्रती प्रणाम। अतह भारत देश में मेरा प्रवेश करना बिल्कुल सही नहीं है ऐसा कहते हुए वह लोट गया अनाधिकाल से भारत वर्ष में ऐसे महापुरुष पवित्र आत्मतत्व के बारे में अन्य देशों को उपदेश देते हुए देश का सम्मान उजागर करते आये हैं प्रमुखता इंद्रियों को नियंतरित करने से अवगत ना होने के कारण अधिकतर लोग बुरे मारगों का अनुसरण कर रहे हैं इंद्रियों का नियंतरण अत्यंत सरल है जो नहीं जानते हैं उनके लिए सब कुछ कठी नहीं है जो लोग विशय से अवगत हैं, उनके लिए सब कुछ सरल ही है, अतह अवगत होने के लिए आवश्यक प्रयत्न करने चाहिएं। सभी इंद्रिय भोग दुख के कारण हैं। सबसे पहले वस्तु में नहीत दोश को खोजना चाहिए। तातकालिक सुख और संतोश के लिए मानव अनेक कश्टों और दुखों से जूज रहा है। रोगी इंद्रिय वाडू अपच्यमनों तिरगोरी मरुगुगा इजो वक पदार्त्तमन तिप्पिन्चकोनी सोल्पंगा भुजिंची तातकालिकंगा आनांदिस्ताडू अपच्यमनेट्पिन्टि वस्तूनों तातकालिक आनंदाने मात्रम अनुखों चाड़का नी तदुपरी आ रोगमनेट्पिन्टे दी बलापडि बलमै अनेके विधमुलगा अतननी दुख्कमुनकू कस्टमुनकू गुरुचे से जेट उन्टी विश्यमनों तानी ये मा रोगी व्यक्ति अपथ्य को खाना चाहकर पसंदीदा व्यंजन को छिपा कर मंगवाता है और थोड़ा सा खाकर आनंदित होता है अपथ्य व्यंजन को तातकालिक रूप में खाकर तातकालिक रूप में आनंदित हो रहा है परन्तु बाद में रोग के तिवर्तम होने तथा उससे होने वाले कश्ट और दुख से वह अवगत नहीं हो पा रहा है यह रोग उसे खत्रे की इस्थिति में पहुँचा देता ह अधे विदमुगने मानवुनु छनफंगुर में पुण्टि युक भोगमुनकै लोंगी तदुपरी अनेक विदमें पुण्टि दुख्कमुनुनु अनुबविस्थार। इसी प्रकार मानव ख्षनिक एवं नश्वर भोगों के वशीभूत होकर अनेक दुखों का सामना करता है। भोगों का उपभोग कर रहे हैं। भोगों का उपभोग कर रहे हैं। पता चलता है कि वह भोगों का उपभोग नहीं कर रहा है बलकि भोग ही उसका उपभोग कर रहे हैं। भोगों द्वारा ही उपभोग करने के कारण वह रोगी होता जा रहा है। दुर्बल होता जा रहा है बुढ़ापे को प्राप्त हो रहा है। यदि वही भोगों का उपभोग करने वाला होता तो चिरंजीवी होता स्वास्त को प्राप्त किया होता अच्छी शक्त को प्राप्त किया होता। परंदु इन भोगों के कारण सारी शक्त को खोता जा रहा है। अपनी आयू की अवधि को भी घटाता जा रहा है। मानव इस सत्य से अवगत नहीं है कि भोग ही उसका उपभोग कर रहे हैं बलकि वह स्वयम भोगों का उपभोग करने की भावना से आनंदित हो रहा है वेलें अतनने चुझे पोगुछ के लिए महाले और रहे हैंग एक में अवगत ओ सल्ग्या करकाने अंदिती ए क्रेंग कि अष्टान शे स्ञाु कि जिए सोथे की भावनाद dedicate उसटें बलकि ओ्यरणा वगत रहें कि Meguopena अच्टार नहीं कुछुछ कोूछ झांडाना नहीं हम इन लौकिक भोग और संपत्ति मात्र को लक्ष में रख रहे हैं परन्तु यह नहीं जान पा रहे हैं कि ये लौकिक भोग और संपत्ति नितान्त नश्वर है एक आदमी एक जोतिशी के पास गया उसने उसे अपना हाथ दिखाया हाथ देखकर जोतिशी ने कहा सरकार आपकी धन रेखा बहुत लंबी है यह सुनते ही आदमी सतर्क होकर बैठ गया और थोड़ी दिर तक देखने के बाद जोतिशी ने कहा सरकार आप अत्यधिक गवरों और प्रतिष्ठा प्राप्त करेंगे यह सुनकर वह बेचारा और अधिक खुश हुआ और थोड़ी देर तक जाचने के बाद फिर कहा सरकार आप बड़ा पद प्राप्त करेंगे वह उसी दिन प्रधान मंत्री बंजाने की कलपना करने लगा फिर अगली रेखा को देखकर जोतिशी बोला आपको अपारधन संपत्ति प्राप्त होगी यह बेचारा और अधिक आनंदित हुआ इतने में जोतिशी फिर बोला परन्तु आपकी आयुष रेखा बहुत छोटी है यह सुनते ही आदमी ढेर सा हो गया इसका आंतरिक अर्थ यह है कि चाहे कितनी ही धन संपत्ति क्यों न हो चाहे कितने ही भोगों का उपभोग क्यों न किया हो चाहे कितना ही बड़ा पद क्यों न हो परन्तु आयू के स्थिर ना होने पर इन सब के होने मात्र से प्रयोजन ही क्या है जब स्वयम वही स्थिर नहीं है तब ये सब स्थिर कैसे हो सकते हैं यंतमंधी राजुलू यंतमंधी महाराजुलू एविधमें परिस्थित लो इजगत्त नुवीड़िपोयार। निरत सत्यप्रवोगी धरन नेलिना अरिष्चेंद्रुडी धरभासी चनगलेदा यल्ला लोकमुले यले यशक स्री नला राजु तनवेंट पूमिनी कोनुचु चननना पुरुदय अम्मनको अलंकृति चेयु माध्धात सिरिद्मूट कट्टू कजनुचननना कितने ही राजा महाराजा किन परिष्थितियों में इस जगत को छोड़ कर चले गए सतत सत्यधर्म से शासन करने वाला हरिष्चंद्र क्या जग को त्याग नहीं गया सारी धरती का शासक नल महाराज क्या साथ साथ अपने भूमि को ले जा सका सत्यूक का अलंकार बना राजा मानधाता बांध गठरी धन की साथ ले जा सका सागर पर जिस राम ने पुल बनाया था धर्ती पर आज वह दिखता कितने ही राजा आए और चले गए नहीं ले जा सके धर्ती अपने साथ तुम सब क्या अपने राज्यों को यहां से सर पर बांधे जाओगे क्या धर्मिर्दय कनुक इगडच्य निट्म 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 निट बीते हुए इतिहास पर विचार करने से इन नश्वर पदार्थों का विशय अच्छी तरह से स्पष्ठ हो जाएगा इस जगत में सत्य और नित्य वश्त अथवा व्यक्ति अथवा विशय नहीं दिखाई पड़ते हैं नहीं वे हैं तुममें जो है उन्हीं को तुम बाहे जगत में देख रहे हो तुम्में जो है तुम्में जो नहीं है जो सर्वत्र है वह एक मात्र है वही सत्यम शिवम और सुन्दरम है अतह उस सत्य के लिए तुम प्रयत्न करो वैसे नित्यस्थल के लिए यात्रा करो वैसी सुन्दर दिव्यता को तुम प्राप्त करो अपने कर्तव्यों का पालन तुम करो। अपने प्रकार से उपदेश देने के बाद, श्री कृष्ण ने अर्जुन को युद्ध में उतारा। श्री कृष्ण ने कहा, अपने लक्षे को मुझ में इस्थिर कर, मेरी आज्यां का पालन करते हुए, अपने कर्तव्यों का पालन करो। करतव्यों का आचरण करने के लिए ही तुमने शरीर धारण किया है। शरीर को समय के सहारे पवित्र करने के लिए ही कर्मा चरण करना चाहिए। कर्मवलने जन्ममु लभिंचिने जगुर्टानुका कर्मद्वारारणी जन्मम्न सार्थकन चेसको। लोकमुलो आरन दीपमु वक्कटे उन्नदी, अधे आत्मा। करेंट उन्डिन अन्तवरको बलपुलु वेलगुत आई, करेंट पोताने बलपुलु वेलगु। कर्म के कारण ही जन्म प्राप्थ हुआ है, अतह कर्म के सहारे ही जन्म को सार्थक करो। लोक में न बुझने वाला दीपक एक ही है, वही आत्मा है। बिजली के रहने तक बलप जलते हैं, बिजली के गुल होने पर बलप नहीं जलते हैं। दिये में तेल के रहने तक दीपक जलता रहता है, तेल के खर्च होते ही दीपक नहीं जलता है। टॉर्ष में बैटरी के होने तक प्रकाश रहता है बैटरी के समाप्त हो जाने पर प्रकाश दिखाई नहीं देता है सूरज चांध और अगनी के लिए किसी प्रकार की बिजली आवश्चक नहीं है किसी प्रकार का तेल आवश्चक नहीं है किसी प्रकार की बैटरियां आवश्चक नहीं है परन्तु वे भी प्रलय काल में अंधकार का अनुभव प्राप्त करते हैं जब सूरज और चांद ही अपने प्रकाश से वंचित हो रहे हैं तब तुम्हारी आउकात ही क्या है अरे पागल बड़े से बड़े पहाड को चूर चूर करने वाले के लिए छोटा सा कंकड क्या मायने रखता है श्री क्रिष्ण ने कहा शूर्य और चंद्रमाही जब ऐसी नश्वर्ता को प्राथ हो रहे हैं तब तुम्हारा जीवन क्या मायने रखता है ये भोग क्या है यह देहा भिमान क्या है बंधों और मित्रों का यह शोक कैसा केवल अज्ञान में डूबते जा रहे हो अपने आशूओं की धाराओं की नहर में बहे जा रहे हो उठो जागरत की इस्थिती में रहो उत्तिष्टत जागरत प्राप्य वराननी बोधतह अभी सूर्य और चंद्रमा जगत को प्रकाश दे रहे हैं आएते सूर्य चंद्रदू जगत्त नव प्रकाशिंप चे वच्चनु अका नी बहगावन तुन्य प्रकाशिंप चे वच्चनु अगा नी प्रखार नए ने रहे हो सूर्य और चंद्रमा जगत को प्रकाश्मान तो कर सकते हैं, परंतु वे इश्वर को प्रकाश्मान नहीं कर सकते हैं, दीपक घर की वस्तुओं को प्रकाश्मान कर सकता है, परंतु वह इश्वर को प्रकाश्मान नहीं कर सकता है, फिर हमें कैसे ग्यात हो रहा है कि सूर्य, चंद्रमा और अगनी प्रकाश्मान हो रहे हैं किसके आधार पर ये प्रकाश्मान हो रहे हैं या हमें कैसे अवगत हो रहा है हमें आखों के सहारे इनके प्रकाश्मान होने की बात मालूम हो रही है अंखों के न होने पर सूर्या और चंद्रमा के होने पर भी सब कुछ अंधकार साही प्रतीत होने लगता है फिर आँखें किसके प्रकाश से प्रकाश मान हो रही हैं जब हम सोते रहते हैं और जो दृष्टिहीन होते हैं उनमें यह प्रग्या के माध्यम से प्रकाशित हो रही है आखों की अपेक्षा बुद्धी अधिक प्रज्याशालीनी है वह प्रकाश से परिपूर्ण है इसके लिए छोटी सी कहानी है एक द्रिष्टिहीन और एक लंगडा दोनों मित्र बने दोनों मिलकर भीख मांगने के लिए गाउं गाउं जाने लगे लंगडे की आखें थी और अंधे के पैर थे पैरों वाले अंधे की पीट पर लंगडा सवार हुआ लंगडे की आखें थी इसलिए वह अंधे से भाई इस रास्ते से चलो उस रास्ते से चलो कहता स्टेरिंग हुमा रहा था इस तरह दोनों आपस में एक दूसरे को समझते और मदद करते हुए भीख मांगने गाउं गाउं जा रहे थे बीच रास्ते में उन्हें खीरे का एक बड़ा बगीचा दिखाई पड़ा उपर बैठा लंगड़ा बोला भाई यहां बहुत से खीरे हैं भूख भी लग रही है कुछ खीरे लेकर खाएंगे और भूख मिटाकर अगले गाउं के लिए निकल जाएंगे अंधे ने कहा देखो तो जरा कोई पहरे पर तो नहीं है लंगड़े ने कहा नहीं कोई आदमी दिखाई नहीं पड़ रहा है फिर अंधे ने कहा बगीचे पर कोई बाड़ा या फाटक लगा है क्या देखो तो लंगड़ा बोला नहीं बाड़ा है नहीं फाटक है न कोई आदमी ही है इसलिए खीरे खागर चलेंगे इसलिए खीरे शायद अच्छे नहीं है कडवे होंगे यदि अच्छे खीरे होते तो कोई पहरे पर होते है होता या बाड़ा होता है इसलिए चलो चलते हैं यहां विचार करने पर पता चलता है कि आखों वाले की अपेक्षा द्रिश्टीहीन की प्रग्ञ्या अधिक है अतह आखों को बुध्धी ही प्रकाश प्रदान करती है फिर बुद्धी कैसे प्रकाश मान है बुद्धी आत्मा के प्रकाश से प्रकाश मान है बुद्धी के सहारे नेत्र, नेत्रों के सहारे सूर्य और चंद्रमा, सूर्य और चंद्रमा के सहारे यह जगत प्रकाश मान हो रहे हैं इसी बात को विपरीत दिशा में विचार करने पर जगत के प्रकाश के आधार सूर्य और चंद्रमा है, सूर्य और चंद्रमा के प्रकाश का अनुभव प्राप्त करने के लिए नेत्र है नेत्रों को प्रकाश मान करने वाली बुद्धी है इस बुद्धी को प्रकाशित करने वाली आत्मा है अन्दतह आत्मा ही लक्ष है आत्मा ही मेन स्विच है आत्मा को ही आधार बनाओ तुम आत्मा को ही लक्ष में रखो आत्मा को लक्ष में रखने पर ही तुम स्थित प्रग्य बन पाओगे स्थित प्रग्य बन पाओगे सामान ने मानों को जो अज्यान में रहते हैं उन्हें स्थित प्रग्य के बारे में कुछ न कुछ बता कर संदिख्धता में डाल देते हैं सामान ने लोगों को कुछ न कुछ बता कर धोखा देते हैं वह कुछ इस प्रकार बोलते हैं दिन में जब सभी लोग जागते रहते हैं तब ये नाइट ड्यूटी करने वाले सोते रहते हैं इसी अर्थ को सही मानने तो सारे स्टेशन मास्टर गोरखा और वाच्मेन इस्थित प्रग्य ही होंगे आत्न तत्तों मुलो केवलमू निद्रिस्त उंटारो अनगा जागत अवस्तलेक उंडा उंटारो अजने संबन नमें तुंतियों के जगत विश्य मुलो पला आति जाग्रत अवाल मेलू कोन उंटारो यह सही अर्थ नहीं है नश्वर जगत पर आधारित लोग इस जगत के संदर्व में बहुत सतरक रहते हैं इन सांसारिक भोगों के संदर्व में इस्थित प्रग्य उपेक्षा के साथ सोता रहता है सामान्य लोग आत्म तत्तों को विस्मृत कर सोते रहते हैं, अर्थात असावधानी से रहते हैं, विशय जगत के संदर्व में सावधानी से जागते रहते हैं अनग, आत्म लच्य मतों जीबिंचे शेट वाडू, जगत लच्चयानी विस्मरिंचे शेट वाडू, स्थित प्रेग्णोडों आत्मा में विश्वास रखने वाले और जगत को विस्मृत करने वाले को ही स्थित प्रग्य कहते हैं सब कुछ का परित्याक कर जंगल को जाने वाला स्थित प्रग्य नहीं है तुम सब काम करते रहो जगत संबंधी अपने पेशे में डटे रहो परंतु आत्मा को लक्ष में रखो परंतु यहां तुरंद शंका उत्पन्न होती है कि ऐसे लोगों को कर करने के आवशक्ता ही क्या है कि अग्नानों लुद्धर इंची प्रकासम लोग प्रवेशिम पचेटान की सित प्रग्य नहीं वीरो आधर से प्रायलुगा उन्टूंडानी वारी कर्मलतों येक्टी भलमों लेका पोईना पड़कनी येक्टी संबंधव लेका पोईना अग्यानी हैं स्थित प्रग्य हैं ऐसा मान कर निश्चेष्ट रहने पर अग्यानियों का उध्धार संभव नहीं है अग्यानियों का उध्धार कर उन्हें प्रकाश के मार्ग में प्रवेश कराने के संदर्व में स्थित प्रग्य और ज्यानियों को आधर्ष पूर्ण ध पर भी अज्ञानियों का उत्थान करने के लिए उन्हें कर्मों में प्रविष्ट होना चाहिए। श्री कृष्ण ने कहा हे अर्जुन तुम्हें आदर्श पूर्ण बनना चाहिए। तुम श्री कृष्ण के निकट बंधु हो अत्यन्त आत्मी हो जीजा हो इतने प्रकार के संबंध होने के कारण इस संसार के समक्ष एक आदर्श पूर्ण व्यक्त के रूप में तुम्हें प्रस्तुत करना चाहता हूँ। इसी लिए श्री कृष्ण ने कहा निमित्त मात्रम भव सव्य साची। तुम्हें एक निमित्त बनाकर इस संसार को आत्मत्तत्व का उपदेश देने के लिए मैंने निश्चे किया है। क्रिष्णूरु चेप्पिने वन्नी कुड़नूं, केवलमू, लोकादर्स निमित्तमै, मानव, कल्यान निमित्तमै, आत्मग्रान निमित्तमै, अंधींचिन अट्वण्टिवें। श्री क्रिष्ण के सारे उपदेश, लोक में आदर्ष स्थापित करने, लोक कल्यान के निमित्त, और आत्मग्यान प्रदान करने के लिए ही हैं, ऐसे उपदेशों और उद्वोधनों से, श्री क्रिष्ण को होने वाले लाभ या हानी कुछ नहीं है, किसी भी अवतार धारन के समय, इश्वर स्वार्थ रहित भावना से, परार्थ की ही अपेक्षा करते हैं, सामान्य उसे समझ नहीं पाते हैं, वे उस दैवत्तों को पहचान नहीं पाते हैं, इसलिए श्री क्रिष्ण ने कहा, हे अर्जुन, तुम्हारा रत हाकने के उत्साह और उल्लास भावनाओं से, मैं नहीं आया हूँ, तुम ऐसा मान रहे हो, कि मेरे पास रत और घोडे नहीं हैं, मैं मात्र छेह फुट का नहीं हूँ, देहात्म भावना तुम्हारे शरीर और रक्त में पूरी तरह समा चुकी है, इसे दूर कर परमात्म भावना से तुम्हें भरने के लिए, मैं इतना नाटक रच रहा हूँ, यहुमरी तो कुड़नु ऊरिके वर्निंच कुने एट्वन्ट स्वभावू भगवन्तुनी एंदू उंडल। कलो के यप्पुडु चूचिना कुड़नु अर्जुनु अर्जुनु भावा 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 नी, इस बावमर्दुले एक किसम भोजन लेव चुस्तानु चुरस्तुने एट्वाडू। वकानको समयलो किस्टुडू यमुनातीरमुंद अग्गर जिस्टुड दिन्नलपएन चेप्प्पैडू। अर्जुन, निरंतरमू ननु भावा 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 नी, एविदमें पूटे सम्मंधव लेकुण। नीतुने इन वावा नी पिंच कोटव नाकिष्टन लेजन नाडू। लोकमुलो भगवन्तुने अनेक मन्दी वर्निस्तु उंटारू, पोगुडतु उंटारू। कानी इपोगुडत लो भगवन्तुने एमात्रम कुड़नों अंगे करिंचडू। वेर्थ में किसी से प्रशंसा करवाना इश्वर का सोभाव नहीं है। अर्जुन हमेशा जीजा, जीजा, जीजा कहते हुए जीजा साले के संबंद की ही भावना किया करते थे। एक बार यमुना के तट पर, रेत के ढेरों पर श्री कृष्ण ने कहा हे अर्जुन तुम सदा मुझे जीजा, जीजा कहकर पुकार रहे हो। बिना किसी संबंद के मुझे इस प्रकार बुलवाना पसंद नहीं है। संसार में लोग अनेक प्रकार से इश्वर का वरणन करते हैं, प्रशंसा करते हैं। ऐसी प्रशंसाओं को इश्वर कदापी स्विकार नहीं करते हैं। किसी अफसर या अधिकारी की प्रशंसा करने पर कोई लाभ प्राप्त किया जा सकता है। कानि कारण मुँ लेनी पोड़तलु, अर्ठम लेनी इक्रिंटी पगड़तलु, केमरु पन्नीर वंटीव मात्र में चेप्पेड। पन्नीर वासन चूसतु कुर्चोचने तपपा, दानने त्रावतु कुर्चो कोड़ दनल्लार। वारे वर्णलों नी विनवत्चनेका नी घुदियानक दीशको कोड़ू। ये दी सक्चे में निट्वा अभी मात्र में भगोंतर घुदियानक दीशको उटाड़ू। ऐसी अकारण प्रसंसाएं और अर्थ हीन प्रसंसाएं गुलाब जल के समान है। गुलाब जल मात्र सूंगने के लिए है उसे पीना नहीं चाहिए। उनकी प्रसंसाओं को तुम सुन तो सकते हो परंतु हिर्दय में जगह नहीं देनी चाहिए। जो सत्य होता है इश्वर उसे ही हिर्दय से स्विकारते हैं। आयती ने नुँँची बावा भावा अने चेशकोनी इन आनन दिन चालिया नी अपपड़ सुबद्र निच्ची पेंडी चेश्यादू। श्री कृष्ण ने कहा तुमसे इस जीजा के संबोधन को दूर करना मुझे भी पसंद नहीं है। तुम मुझे जीजा जीजा कहना नहीं छोड़ते हो इसलिए यथार्थ में तुम्हें जीजा बनाकर मैं आनन्दित होँगा। इसके बाद ही उन्होंने अर्जुन के साथ सुबद्रा का विवाह किया। सुबद्रा का अर्जुन को देना बलराम को पसंद नहीं था। विवाह के समय बलराम उहां नहीं थे। वे वन्वास के लिए चले गए। तब से बलराम श्री कृष्ण को कोस्ते ही रहे। अनगा है क्रिष्टुन येक सुबपाव में टिंटे ये वक्क विश्यम कोडनों माततो पाटू क्रियन कोडनों आचरे इन चिपक चेयाली। इदी मानवनी येक निज़ सुबपाव मननाडू। येदी तलस्ताओ अदी चप्पाली। येदी चिपकुनों अदी वचन के साथ कर्म करना श्री कृष्ण का सभाव है श्री कृष्ण ने कहा यही मानव का सभाव है जो विचार करता है वही कहना चाहिए जो कहता है वही करना चाहिए मन वाक और कर्म की एकता ही दैवत्व है इसलिए the proper study of mankind is man कहा गया है यही सच्ची मानवता है ने नितरलosh बोझन चाले अन्दवर को ने नितरलोक बोजन चटक वीलुकार अन्ण अज्ञान से भरे अर्जुन के हिर्दय को विशुद्ध बनाकर इश्वर की शरण लेने का उपदेश देते हुए श्री कृष्ण ने कहा सबसे पहले तुम मेरे तत्व से अवगत हो मैं देह स्वरूप नहीं हूँ तुम देह स्वरूप नहीं हो तुम देही ही हो मैं देही ही हूँ देही को सही ढंग से पहचानने पर देह भरांती बिलकुल नहीं होगी देह क्षणिक है खुद्र है देही सत्य है नित्य है तुम धारण किये जाने वाली वस्तु नहीं हो तुम धारण करने वाले हो अतह देहो देवालय प्रोक्तो जीवो देवस सनातन अनित्यम असुखं लोकं मिम प्राप्य भजस्वमाम यह अनित्य है यह असुख है अतह इश्वर जो नित्य एवं सत्य है उन्हीं का आश्रे ग्रहन करो यह असुख नो प्रिवोजनम ऌस न मैं मार्पुचिंदु नट्वणी जी मारपुचिंध नट्वणी ने अरन धीपमू आ धीपानि आनि आश्रे असुख नो प्रिवोलियदन ुखल्य अधे अध्वेत से अम्हान नी पुद्धर जोथि जीवित का अत्वेत्त किसी का आश्रे ग्रहन करने से कोई प्रयोजन नहीं है। ये सब परिवर्तन शील हैं। एक मात्र अपरिवर्तन शील छठा गुण इश्वर ही हैं। वही कभी न बुझने वाले दीपक हैं। उसी दीपक का आश्रे ग्रहन करो। वही परण जोती हैं। वही जीवन जोती हैं। वही अखंड जोती हैं। वही अद्वैत जोती हैं। अतह उनहीं का आश्रे ग्रहन करो। उपसंगहार। भगवान बाबा ने स्पष्टतह कहा कि मानव को शरीर सतकर्मा चरण के लिए ही प्रदत्त है। ऐसे सतकर्मों से ही जीवन सार्थक होता है। जगत में कर्म और आत्मा के महत्व को उद्घाटित करने के लिए ही श्रीकृष्ण ने अर्जुन को एक माध्यम बनाया है। कर्मों का आचरण और आत्मतत्त्त्त से अवगत होना प्रत्तीक मानव का अनिवार्य आध्यात्मिक कर्तव है। भगवान बाबा का कथन है कि आत्मा के संदर्व में सतर्क और सजग रहने वाला तथा नश्वर जगत संबंधी विशयों में उपेक्षा की द्रिष्टी अपनाने वाला ही सच्चा इस्थित प्रग्य है। स्थित प्रग्यता की स्थिती को प्राप्त करने वाला ही अद्वैत की अनुभूती से अवगत हो सकता है। सर्वत्र व्याप्त उस अखंड परमात्मा के तत्व से अवगत होने के लिए स्थित प्रग्य होना अनिवार्य है। अबी आपने भगवान बाबा द्वारा शीमत भगवत गीता पर दिनांक 23 अगस्त 1984 को दिया गया प्रवचन सुना